बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पिछली जो वीडियो थी उनके अंदर मैंने Tension-Development Length की जो बेसिक इक्वेशन है और फिर उससे जो सिंप्लीफाइड इक्वेशंस बनती हैं उनको डिस्कस किया था based on putting certain values for CB plus KTR over DB and psi S. इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा ओवरऑल कितने पैरामीटर्स हैं इस इक्वेशन में, उन सारे पैरामीटर्स को वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे कि ACI कोड के अंदर उनकी क्या वैल्यूज़, किस कंडीशन में कौन सी वैल्यू लेनी होती है और उसकी पीछे क्या बैकग्राउंड है, क्या क्यों हम सर्टेन वैल्यू लेते हैं। उन पैरामीटर्स को अगर हम ये देखें, हमने इस इससे पहले पहली जो इससे पिछली जो वीडियो थी बेसिक डेवलपमेंट लेंथ वाली इक्वेशन, उसमें मैंने कहा था कि मैंने इनके नाम लिए थे, जैसे ये आपको नज़र आ रहे हैं, ये इक्वेशन हमने लिखी थी और फिर हमने कहा था ये कन्फाइनमेंट टर्म है और ये साई टी बार लोकेशन फैक्टर है, साई ई इपॉक्सी कोटिंग फैक्टर है, psi S bar size factor है और lambda light weight concrete factor है। अभी हम वन बाय वन इन फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे कि ये पैरामीटर्स जो हैं ये क्या है। सो पहले हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, साई एस से हम स्टार्ट कर रहे हैं कि साई एस क्या चीज़, सॉरी साई टी से स्टार्ट करने जा रहे हैं, ये हमारा पहला फैक्टर है। So let's first list down the factor जिनको हमने डिस्कस करना है, psi T, psi E, psi S और फिर लेमडा, और फिर हम डिस्कस करेंगे के टी आर को। सी बी के ऊपर हमारी बहुत डिटेल डिस्कशन पिछली वीडियो में हो चुकी है। So starting with psi T, psi T इसको हम बार लोकेशन फैक्टर कहेंगे। बार लोकेशन फैक्टर किस लिहाज से ये लोकेशन है, ये इसको बार लोकेशन फैक्टर समझाने से पहले मैं आपको एक टर्म समझाता हूँ जो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे इस कॉन्टेक्स्ट में। जब वो टर्म यूज़ करेंगे तो उस टर्म की मैं डेफिनेशन आपके सामने रखता हूँ। टॉप बार, टॉप बार हम ऐसी बार को इस कॉन्टेक्स्ट में, डेवलपमेंट लेंथ के कॉन्टेक्स्ट में हम टॉप बार उस बार को कहेंगे कि जिसके नीचे कम अज़ कम 12 इंच की फ्रेश कंक्रीट प्लेस की गई हो। मसलन आप लेट से एक बीम है, लेट से एक बीम कंसिडर करते हैं, इस बीम में आपको पता है टॉप और बॉटम दोनों रीइंफोर्समेंट्स होंगे। ये मैंने उस बीम का, ये उसके ये वाली साइड स्पैन वाली साइड है और ये उसकी डेप्थ वाली साइड है, यानी ये मैंने उसकी एलिवेशन को ड्रॉ किया है। अब इसमें लेट से एक बार आप प्लेस कर रहे हैं यहाँ पे, एक बार प्लेस करें या एक लेयर ऑफ बार्स प्लेस करें सर्टेन लेवल के ऊपर, और एक बार आप नीचे प्लेस अगर कर दें लेट से, ये बार आपकी टॉप बार है और नीचे ये जो बार है ये बॉटम बार है। ये तो आप जनरली हम इस तरह से वर्ड यूज़ करते हैं, टॉप या बॉटम, लेकिन डेवलपमेंट लेंथ के कॉन्टेक्स्ट में ये इनमें से कौन सी बार टॉप बार कहला पाएगी, उसकी रिक्वायरमेंट ये है कि उस बार से नीचे, जैसे अगर मैं आपको ये दिखा सकूं, इस बार से लेट से ये जो जगह है ये नीचे, इस ये इतनी फ्रेश कंक्रीट इसके नीचे आएगी जब हम पोरिंग करेंगे।
ये जो कंक्रीट है ये इसके नीचे आएगी, फ्रेश कंक्रीट इसके नीचे आएगी। ये जो डेप्थ है, इफ़ दिस डेप्थ इज़, हम कंपेयर करेंगे कि ये 12 इंच से कम है या ज़्यादा है। अगर ये डेप्थ बीम के केस में तो ये जैसे ढाई इंच तक आ जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, यानी तीन इंच पे चला जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो ये लेस देन ट्वेल्व इंच है, लिहाजा ये जो बार है इसलिए बॉटम बार कहलाएगी। और ये जो बार है इससे नीचे, लेट से अगर मैं यहाँ पे शो कर दूँ, ये ये जो मैं अगर कलर उसका थोड़ा सा डिफरेंट कर दूँ, ये ये जो जितनी कंक्रीट ये प्लेस होगी, ठीक है, मैं इसको ऐसे हैचिंग के थ्रू शो कर रहा हूँ, तो कंक्रीट का टेक्निकल स्टैंडर्ड ड्राइंग्स के अंदर ऐसे सिंबल नहीं होता, मैं जल्दी से ड्राइंग को कंप्लीट करने के लिए ऐसे कर रहा हूँ। ये ये जो डेप्थ अवेलेबल है, यानी ये जो डेप्थ प्लेस की जाएगी फ्रेश कंक्रीट की इस ऊपर वाली बार से नीचे नीचे, if this depth you know if this depth is greater than 12 inch या ग्रेटर इक्वल नहीं, बस greater great greater than 12 inch अगर ये हो, ठीक है, तो फिर ये बार टॉप बार कहलाएगी, ये वाली बार, ठीक है, अब ये बार टॉप बार कहलाएगी। लेकिन अगर ये जो फ्रेश कंक्रीट इससे नीचे आप प्लेस कर रहे हैं, अगर वो 12 इंच से कम है तो ऊपर वाली बार भी टॉप बार नहीं कहलाएगी। आल्दो जनरली अगर हम बात करते हैं हम कहते हैं टॉप बार है, लेकिन डेवलपमेंट लेंथ के कॉन्टेक्स्ट में टॉप बार की डेफिनेशन क्या है, जिस बार से आप 12 इंच की फ्रेश कंक्रीट जिसके नीचे आ जाए, ठीक है। ये फ्रेश कंक्रीट का वर्ड इसलिए इंपॉर्टेंट है कि बात समटाइम्स अगर एक लेट से वॉल आप कास्ट कर रहे हैं, ठीक है, मैं उस वॉल की अगर एलिवेशन आपके सामने रखूं और जैसे ये लेट से एक वॉल है, इस तरफ भी चले कंटिन्यूस जा रही है, इधर भी कंटिन्यूस जा रही है, उसकी लेंथ वाली साइड है और ये उसकी हाइट वाली साइड है। अच्छा, अब आप इसमें बार्स, ज़ाहिर है हॉरिजॉन्टल रीइंफोर्समेंट भी होगी, वर्टिकल रीइंफोर्समेंट भी होगी। वर्टिकल रीइंफोर्समेंट तो टॉप या बॉटम के लिहाज से नहीं कोई क्लासीफाई हो सकती। टॉप जो बार है यानी हॉरिजॉन्टल रीइंफोर्समेंट जो है वो ज़ाहिर है उसके नीचे कितनी कंक्रीट है ये डिस्कस हम करेंगे। यानी लेट्स से अब आप इसमें बार्स प्लेस कर रहे हैं, आपने बार एक लेट से ये प्लेस की हुई है, ठीक है, एक ये बार प्लेस हुई है। अब ये जितनी ऊपर ये बार्स हैं, हो सकता है कि आप जब कंक्रीटिंग करें तो आप एक गो में एक सर्टन डेप्थ तक चले जाएं और उस ये लेट से आप एक गो में यानी एक दफ़ा जब आप आपने सुबह कास्टिंग लेट से शुरू की और शाम तक आपने लेट से इतनी इतनी कास्टिंग कर ली। हो सकता है आप लेंथ आप चूँकि इसकी लेट से ज़्यादा है और आप सारी हाइट एक ही दिन में कास्ट नहीं कर सकते। अब आप फ्रेश कंक्रीट जो आपने प्लेस की एक दिन में वो इतनी है। अब हम देखेंगे कि ये जो बार है जो हमारे सामने रीइंफोर्समेंट है, इन इनके अंदर मसलन इस बार से नीचे, ये जो बार आपको नज़र आ रही है, इस बार से नीचे इतनी फ्रेश कंक्रीट अवेलेबल है, इस बार से नीचे इतनी अवेलेबल है, इस इस बार से नीचे इतनी फ्रेश कंक्रीट प्लेस की गई है। अगर तो ये डिस्टेंस लेसर देन 12 इंच है तो ये बार बॉटम बार कहलाएगी, ठीक है। ये इसी तरह ये डिस्टेंस अगर 12 इंच से कम है तब अब भी ये बार बॉटम बार कहलाएगी। लेट से ये जो बार है इसका इसका डिस्टेंस जो है नीचे से ये 12 इंच से एक्सीड कर गया, अब ये वाली बार टॉप बार कहलाएगी, ठीक हो गया। तो जिस बार के लिए जो डिस्टेंस है, लेट से ये फ्रेश कंक्रीट का जो डेप्थ प्लेस की गई, अगर ये ग्रेटर देन 12 इंच हो गया, अब ये जो बार है this bar will now be called as top bar. अच्छा, अब अगले दिन आपने, एक दिन आपने यहाँ तक जहाँ ग्रीन लाइन नज़र आ रही है आपको टॉप, यहाँ तक आपने कास्टिंग कर ली। अब अगले दिन आप आते हैं और फिर इसी के ऊपर से आप कास्टिंग शुरू करते हैं। अब नेक्स्ट डे जब आप कास्टिंग स्टार्ट कर रहे हैं तो इस नेक्स्ट नेक्स्ट डे अगेन हम नए सिरे से फ्रेश कंक्रीट को काउंट करेंगे। मसलन आपने नेक्स्ट डे लेट से ये पूरी कास्टिंग कर दी मे बी लेट से, ठीक है। अब आपकी अगेन ये जो ऊपर वाली बार है, ये वाली बार, ये टॉप बार इसलिए नहीं कहला पाएगी कि इसका 12 इंच फ्रेश कंक्रीट इससे नीचे 12 इंच कम है। इसी तरह ये वाली बार फ्रेश कंक्रीट अगर ये डेप्थ 12 इंच से कम है, अब तो, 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 अब तो ये बार भी टॉप बार नहीं कहला पाएगी। लेकिन लेट से ये जो ऊपर बार है, ये वाली बार, ये अगर लेट से इसका इसके नीचे फ्रेश कंक्रीट 12 इंच से एक्सीड कर रही है, अब ये बार टॉप बार कहलाएगी, ठीक है। ये दोनों लेट से इनका डिस्टेंस कम था तो ये भी बॉटम, ये भी बॉटम, ठीक है। इसी तरह से ये भी बॉटम बार थी, ये भी बॉटम थी और ये टॉप बार कहलाई थी, ठीक है। तो यानी ये बार टॉप कहलाई और इससे ऊपर वाली बार बॉटम कहलाई क्योंकि उसके नीचे फ्रेश कंक्रीट बारह इंच से कम थी। इसी तरह लेट से ये भी आपकी टॉप बार कहलाई। तो ये आपने इस तरह से बेसिकली देखना है कि अब अब ये वजह, इसकी वजह क्या है, टॉप बार और बॉटम बार की बेस पे क्यों डिफ्रेंशिएशन हम करते हैं। पहले मैं फैक्टर्स लिख लेता हूँ, सॉरी पहले मैं आपके सामने फैक्टर्स लिख लेता हूँ कि हम टॉप बार के लिए क्या फैक्टर यूज़ करेंगे, यानी जो साई टी की वैल्यू क्या होगी और क्या टॉप बार के लिए क्या होगी और बॉटम बार के लिए क्या होगी। पहले मैं वो फैक्टर्स लिख लेता हूँ और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि इनकी रीज़न क्या है। So psi t for top bar, ठीक है। अब यहाँ पे टॉप बार ऊपर वाली डेफिनेशन के मुताबिक, ठीक है। Psi t for top bar is 1.3, And for bottom bar, ठीक है, यहाँ भी बॉटम का मतलब अब आपको क्लियर होना चाहिए, बॉटम बार के लिए it is equal to 1.0। अब टॉप बार के लिए बड़ा फैक्टर क्यों लगा रहे हैं? बड़ा फैक्टर लगाने का मतलब ये है कि हमें इसके लिए ज़्यादा डेवलपमेंट लेंथ देनी पड़ेगी। आ, इसका मतलब ये है कि हम कुछ वीकनेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस टॉप बार से रिलेटेड। वो वीकनेस बेसिकली ये है कि जब आप फ्रेश कंक्रीट पोर करते हैं, लेट्स से आपने ये सारी रीजन में फ्रेश कंक्रीट पोर की, ठीक है, सॉरी ये लेट्स से ये आपने पोर की, या सेकंड जो आपने पोरिंग स्टार्ट कर दी। अब ये जो फ्रेश कंक्रीट आप प्लेस कर रहे हैं, कंक्रीट को जब आप प्लेस कर लेते हैं तो वो फ्रेश कंक्रीट का ये होता है कि जब तक वो सेटल होती है तो वो उसके अंदर जो मोटार, जिसको हम सी एस यानी सीमेंट और सैंड का मिक्सचर कहेंगे, मोटार और वाटर, ये दोनों जो है, वाटर भी बेसिकली आप कह लें मोटार के अंदर शामिल है, लेकिन हम यानी पानी, सीमेंट और रेत, इनका मिक्सचर जो है ये चूँकि कोर्स एग्रीगेट से थोड़ा सा लाइटर होता है तो ये it tends to travel up the concrete, यानी आपने ये, ये फ्रेश कंक्रीट यहाँ से लेट से पोरिंग शुरू की थी, अब ये मोटार है और जो वाटर है it tends to travel up you know the up the fresh concrete. So अब ये जो मोटार एंड वाटर है, अब ये होता ये है कि ये जब ऊपर ट्रेवल करते हैं तो ये बार के, अगर मैं बार एक अलग से यहाँ पे ड्रॉ करूँ, जैसे ये अगर मैं एक बार को शो कर दूँ, लेट्स से ये एक बार है कंक्रीट में प्लेस्ड और इसके नीचे 12 इंच से ज़्यादा आपने फ्रेश कंक्रीट आपने लेट से यहाँ से पोरिंग स्टार्ट की थी, ठीक है। अब ये जो मोटार ऊपर ट्रेवल करेंगे, ठीक है, मोटार और वाटर, ये बार के नीचे एक्यूमुलेट हो जाते हैं, ठीक है, ये बार के नीचे एक्यूमुलेट हो जाते हैं, उसके अंडर साइड के नीचे वाली साइड के एक्यूमुलेट हो जाते हैं, ठीक है। ऊपर ट्रेवल करते हुए बार आ जाती है, बार से ऊपर ही जा नहीं पाते, तो बार की जो नीचे वाली साइड होती है, यानी अगर लेट से ये बार है, ठीक है, इस बार की जो नीचे वाली साइड है यहाँ पे ये मोटार एंड वाटर ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं। अब आपको पता है कंक्रीट जो इस बार के सराउंडिंग होती है वो कंक्रीट बेसिकली उस कंक्रीट के अंदर उसने स्ट्रेसेस इंड्यूस कर रहे होते हैं, सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेसेस हम डिस्कस कर चुके हैं। अब होता ये है कि लोकली इस बार की सराउंडिंग में जो नियरेस्ट कंक्रीट होती है वो क्योंकि उसमें मोटार और वाटर आ जाता है तो वो वीकर कंक्रीट आ जाती है नीचे वाली साइड पे, ये जो साइड है, तो इस वजह से ये एक वीकर कंक्रीट आने की वजह से बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ है वो रिड्यूस हो जाती है। उस वजह अब बॉन्ड जब स्ट्रॉन्गर नहीं होगा तो फिर हमें फैक्टर बड़ा लगाना पड़ेगा ताकि हम ज़्यादा लेंथ उसको डेवलप, ज़्यादा लेंथ उसको एम्बेडमेंट की दे सकें, ताकि क्योंकि हमें जो कंक्रीट वीकर हो गया तो हमें लेंथ ज़्यादा देनी पड़ेगी, सिंपल, ठीक है जी। सो इसके लिए टॉप बार के लिए 1.3 का फैक्टर, बॉटम बार के लिए 1.0 का फैक्टर। नेक्स्ट है साई ई, साई ई यानी psi E is epoxy coating factor या सिंपली आप कह लें coating factor, epoxy coating factor, ठीक है जी। साई ई, साई ई, इसकी वजह हम बाद में डिस्कस करते हैं, पहले हम इन फैक्टर्स को लिख लेते हैं कि इन फैक्टर्स की क्या वैल्यूज ली जाएंगी। इपॉक्सी कोटेड बार हो, इपॉक्सी कोटेड, ठीक है, इपॉक्सी कोटेड बार हो और या वायर्स हों, वायर्स भी यूज़ की जाती हैं, और जो कवर है, cover that is less than 3 times dB and clear spacing, clear spacing is also less than 6 times dB। अगर ये कंडीशंस हों तो फिर हम ये फैक्टर यूज़ करेंगे 1.5, ठीक है। यानी है भी इपॉक्सी बार्स के ऊपर इपॉक्सी भी कोटेड है और जो कवर और क्लियर स्पेसिंग है वो इन करस्पॉन्डिंग लिमिट से कम है, तो हम फैक्टर यूज़ करेंगे 1.5। और अगर हमारी यानी all other epoxy coated bars are wires, all other से मुराद ये है कि ऊपर जो कवर है वो थ्री डी से ग्रेटर हो और क्लियर स्पेसिंग ग्रेटर हो सिक्स डी बी से, अगर ये दोनों कंडीशंस इस तरह से हों कि ये ग्रेटर हों अपनी लिमिट से जो ऊपर डिस्कस की गई हैं, तो फिर हम जो इपॉक्सी कोटेड बार्स हैं उनके लिए जो फैक्टर लेंगे psi E that would be slightly lesser this time 1.2, क्योंकि इस केस में कवर्स और क्लियर स्पेसिंग काफ़ी बड़े बड़े हैं, कवर थ्री डी बी से ग्रेटर है और क्लियर स्पेसिंग सिक्स डी बी से ग्रेटर है। अब हम इपॉक्सी कोटेड बार अगर है भी तब भी हम उसके लिए फैक्टर 1.2 यूज़ करेंगे। अनकोटेड बार हो या गैल्वनाइज्ड रीइंफोर्समेंट हो, अनकोटेड तो सिंपली मतलब ये है कि उस पर कोई कोटिंग नहीं हुई है, तो अनकोटेड बार हो या गैल्वनाइज्ड बार हो। गैल्वनाइज्ड बार जिस गैल्वनाइज्ड बार या गैल्वनाइज्ड रीइंफोर्समेंट वो होती है जिस पे जिंक की कोटिंग की गई हो, ठीक है। Galvanized means zinc, zinc coated bar. Again to protect it from reinforcement ये गैल्वनाइज्ड रीइंफोर्समेंट यूज़ की जाती है, ठीक है। सो जिंक अगर कोटिंग है तो फिर फिर जो है वो नॉर्मल जो फैक्टर है जो जैसे अनकोटेड के लिए यूज़ करते हैं फिर ये 1.0 ही रहेगा। सो अभी हम देखते हैं कि हम इपॉक्सी कोटेड बार्स के लिए ये फैक्टर ग्रेटर देन 1 क्यों यूज़ करते हैं, यानी हम क्यों कहते हैं कि अगर बार के ऊपर इपॉक्सी आपने कोट की हुई है तो फिर आपको ज़्यादा डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है। अगेन इसका ताल्लुक है सराउंडिंग जो कंक्रीट है उस पर जो लगने वाली स्ट्रेसेस हैं उनके साथ इसका ताल्लुक है, जो हम रेडियल डायरेक्शन में हम डिस्कस करते आ रहे हैं। रेडियल सर्कमफ्रेंस, रेडियल जो स्ट्रेसेस हैं, सर्कमफ्रेंशियल टेंसाइल स्ट्रेसेस, उनके साथ इसका ताल्लुक है। हमने डिस्कस किया था कि अगर मैं आपको वो लेक्चर दिखा सकूँ जिसमें हमने ये टॉपिक डिस्कस किया था डेवलपमेंट लेंथ का, ये जिसमें हमने कहा था कि जो बेयरिंग्स होती हैं, ये ये जो डिफॉर्मेशंस होती हैं, इनके ऊपर, इनके थ्रू बेसिकली हमें डिफॉर्म बार में एंकरेज मिल रही होती है। फ्रिक्शन और एडहेशन तो बड़ा कम रोल प्ले करते हैं। अब अगर ये एंगल जो है, अगर ये जो एंगल है रिएक्शन जिसके ऊपर बेयरिंग आ रही है, यानी ये जो एंगल है, ये वाला एंगल जिसके ऊपर ये बेयरिंग, ये ये जो रिएक्शन फोर्स है या ये जो दूसरी ये, ये जो फोर्स है, अगर इसका एंगल छोटा होगा तो इसका मतलब ये है कि आपका लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट बड़ा आएगा, बॉन्ड स्ट्रेस ज़्यादा आपको मिलेगी, लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट आपको बड़ा मिलेगा और रेडियल कंपोनेंट छोटा होगा। रेडियल कंपोनेंट छोटे होने का मतलब ये है कि आपकी कंक्रीट में रेडियल स्ट्रेसेस कम जाएंगी, ठीक है, आ, कम जो है वो सर्कमफ्रेंशियल टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप होंगी। अब यानी इसका मतलब ये है कि जिस केस में एंगल बड़ा होगा वहाँ पे हमारी कंक्रीट को ज़्यादा रेडियल स्ट्रेसेस लगेंगी फॉर गिवन लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट। ये जो इपॉक्सी को असल में होता ये कि हम आपने तो अभी तक ये यानी पढ़ा हुआ है, आपने अभी तक ये पढ़ा हुआ है कि एक एक कोई भी सरफेस है, ठीक है, आप आपका आपको ये है कि जी इसकी जी जब रिएक्शन डेवलप करेगी तो इसके नॉर्मल ये रिएक्शन डेवलप करेगी, ठीक है। मसलन मैं अगर एक बार आपको ड्रॉ करके दूं, लेट्स से ये बार की नीचे वाली साइड है और ये एक उसके अंदर मैं थोड़ा सा एग्जेजरेटेड ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, ये इसमें एक डिफॉर्मेशन है, ठीक है जी। अब आपका आप ये समझते हैं कि ये बार कंक्रीट में एम्बेडेड है तो इसके ऊपर जो कंक्रीट एक्शन फोर्स अप्लाई करे वो एक्शन फोर्स एग्जैक्टली इस सरफेस के नॉर्मल लगनी चाहिए। आप आप ये अभी तक ज़ाहिर है आपका कॉन्सेप्ट तो शायद मेरा ख्याल है कि यही होगा अभी तक, लेकिन इसमें असल में होता ही है कि जब आप, मैं आपको इसी से इस, थोड़ा सा मैं, मैं आपको इस तरह से समझाता हूँ। लेट्स से ये एक दीवार है और इस दीवार के साथ आपने लेट्स से कोई आ, अगर आप लेट्स से एक ब्लॉक कंसिडर कर दें, उस ब्लॉक के ऊपर एक सर्टन लेट्स से कोई वेट है डब्ल्यू वो कर रहा है, अगर तो ये ब्लॉक बस पड़ा हुआ है और इसके ऊपर ये कोई फोर्स नहीं लग रही, ठीक है, तो फिर तो सिर्फ ये एन फोर्स, वर्टिकल फोर्स ये डेवलप होगी, ये वाली फोर्स, ठीक है, और आपके पास इस तरह का इक्विलिब्रियम अचीव होगा, ऊपर से डब्ल्यू लग रही है, नीचे से एन फोर्स लग रही है, ठीक है। अगर मैं ऐसे ड्रॉ कर सकूं, इस तरह से ऊपर से डब्ल्यू और उसी के इक्वल यहाँ से एन फोर्स, ऐसे ये इक्वल कोलिनियर फोर्सेस डेवलप होंगे, दोनों वर्टिकल होंगे। लेकिन अगर आपके पास यहाँ पे एक पी फोर्स भी लगे, ठीक है, लेटरल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में पी फोर्स, और ये पी फोर्स इतनी ज़्यादा ना हो कि ये ब्लॉक को स्लाइड कर सके, यानी उस स्लाइडिंग रेजिस्टेंस को ओवरकम ना कर सके, लेकिन बस ये पी फोर्स आप लगा दें। अब ये पी फोर्स लगने की वजह से जो पिंक में आपको नज़र आ रहा है, ये जो फ्रिक्शनल फोर्सेस हैं, ये स्ट्रेसेस हैं, ये, ये, ये जो है वो मोबिलाइज हो जाएंगे, ये प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगे। अब इस केस में जो ये आपको ये जो वाली जो सरफेस है, जो कि पहले, पहले जो वर्टिकल रिएक्शन ही सिर्फ, सिर्फ एन फोर्स डेवलप कर रही थी in the absence of any, um, uh, frictional forces, जो कि, uh, उस वक्त एबिलिटी तो थी ब्लॉक में मोबिलाइज होने की फ्रिक्शनल फोर्सेस, लेकिन चूंकि पी फोर्स लग नहीं रही थी तो वो फ्रिक्शनल फोर्सेस मोबिलाइज पहले नहीं थी, अब वो मोबिलाइज हो गई हैं। अब आपका रिजल्टेंट कुछ इस तरह का बनेगा कि ये एन फोर्स है और ये फ्रिक्शनल फोर्सेस हैं और ये इनका रिजल्टेंट है। इस तरह से रिजल्टेंट आपको, अ, अ, ये, ये डेवलप करेंगे। अब इसका, अ, नतीजा ये निकलेगा कि, अ, बेसिकली are का जो है ना रिजल्टेंट का सर्टेन एंगल बनेगा विद द नॉर्मल, जिसको हम फाई एस कहते हैं, एंगल ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन। ये कॉन्सेप्ट बार में कैसे, अ, अ, अप्लाई आप करेंगे, यानी बार में ये कॉन्सेप्ट कैसे रेलेवेंट है। मसलन एक आप बार कंसिडर कर दें, लेट से मैं इसको थोड़ा सा ट्रिम करता हूँ ताकि ये बार की तरह, अ, लग सके। लेट से इस बार में यहाँ पे एक, अ, अ, डिफॉर्मेशन है, ठीक है। ये जो डिफॉर्मेशन है, इस, अ, डिफॉर्मेशन को थोड़ा सा मैं एग्जैजरेटेडली ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, ताकि आप इस कॉन्सेप्ट को समझ सकें, ठीक है। अ, लेट से इस बार के ऊपर, अ, इस तरह से एक फोर्स लग रही है, टेंसाइल फोर्स है लेट से, और इस बार को आपने कंक्रीट में एम्बेड किया हुआ है। अब कंक्रीट में एम्बेड करने की वजह से नतीजा क्या होगा कि आपके पास कुछ फ्रिक्शनल फोर्सेस डेवलप होंगी, वो they would try to keep this bar in equilibrium, ठीक है। उस टी फोर्स को ये बैलेंस करने की कोशिश करेंगे ये स्किन फोर्सेस। अभी ये बार स्लिप नहीं हुई है कंक्रीट के अंदर, लेकिन अभी ये इसके अंदर ये फ्रिक्शनल फोर्सेस सेटअप हो गई हैं because of this, इन्होंने बैलेंस करना है इस टी फोर्स को। अच्छा, अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर तो, अ, जो एन फोर्स है वो तो, अ, अ, इतनी ज़्यादा डेवलप भी नहीं होगी, इसलिए कि आप इसको ऊपर से कोई बहुत ज़्यादा वेट नहीं होगा कंक्रीट का। लेकिन, अ, ये जो, अ, रीजन है, अ, ये वाला जो रीजन है, सॉरी, अ, ये वाला, ये वाला जो रीजन है, इस रीजन में <clears throat> इस, इस रीजन के अंदर चूँकि जो सरफेस है वो, अ, इन-, इंक्लाइंड है, तो जो दोनों फोर्सेस इंड्यूस होंगी, नॉर्मल फोर्स भी इंड्यूस होगी और, अ, फ्रिक्शनल फोर्स भी इंड्यूस होगी। तो जो नॉर्मल फोर्स इंड्यूस होगी वो, अ, लगेगी इस डायरेक्शन में, और फ्रिक्शनल फोर्स जैसे आपको दिखाई है स्किन के अलॉन्ग डेवलप होगी। अब जितनी ये फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा होगी उतना ये, अगर मैं इसका रिजल्टेंट ड्रॉ करूँ इस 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 नॉर्मल फोर्स का, ठीक है, बेसिकली तो ये है कि नॉर्मल फोर्सेस भी कंट्रीब्यूट होके आ रही होती हैं, ठीक है, इस तरह से, जिस तरह फ्रिक्शनल फोर्सेस डिफरेंट सेगमेंट से कंट्रीब्यूट होके मैंने दिखाई है आपको डिस्ट्रीब्यूटेड, उस तरह से फ्रिक्शनल नॉर्मल फोर्सेस भी इसी तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड लग रही होती हैं, यानी सारी लेंथ मिल के ये डेवलप कर रही होती हैं। यानी आपके पास ये रिजल्टेंट लेट से एन फोर्स है और फ्रिक्शनल फोर्स आपके पास ये लग रही है। अब इसका नतीजा ये निकलेगा कि जो इसका रिजल्टेंट होगा, ये ये यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी, ठीक है, और मैं थोड़ा सा शॉर्ट शो कर शो कर देता हूँ क्योंकि इतनी ज़्यादा नहीं होगी, और यह आपको रिजल्टेंट मिल जाएगा, क्योंकि ये रिजल्टेंट are, ठीक है, ये आपकी फ्रिक्शनल फोर्सेस थी। अच्छा, अब भी आप ये देखेंगे कि अगर आप एंगल्स देखें, लेट से मैं एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ रेफरेंस के लिए, ठीक है। अब आप देखें कि ये जो एन फोर्स है इसका एंगल विद हॉरिजॉन्टल और जो आर फोर्स है इसका एंगल, अगर ये एफ एस जितना बड़ा होगा उतना ये एंगल, अच्छा एक, एक जस्ट अ मिनट, जितना ये एफ एस बड़ा होता जाएगा उतना आर और एन के बीच में एंगल बड़ा होता जाएगा, यानी जितना ये एफ एस कंपोनेंट बड़ा होता जाएगा उतना जो आर है वो हॉरिजॉन्टल के करीब होता जाएगा, यानी फ्लैटन होता जाएगा ये, ये रिएक्शन। यानी अगर आप देख सकें ये, ये अकेला एन है, ठीक है, और इसका अगर आप कंपोनेंट्स देखें तो वो कंपोनेंट्स कुछ इस तरह से आपको नज़र आएंगे। इसका ये एक ये कंपोनेंट और एक ये वाला कंपोनेंट, ये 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 वाला कंपोनेंट रेडियल कंपोनेंट है और ये इसका लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट है, ठीक है। दूसरी तरफ अगर आप आर को देखें, ठीक है, आर इससे फ्लैटर है, ठीक है, इसका एंगल कम है विद हॉरिजॉन्टल, तो उस केस में ये होगा कि ये लॉन्गिट्यूडनल और ये रेडियल, ठीक है जी, ये रेडियल है, ये लॉन्गिट्यूडनल है, अब इसका नतीजा ये निकलेगा, क्योंकि इसका आर का जो एंगल है विद हॉरिजॉन्टल वो छोटा है, फ्लैटर एंगल है, और एन का एंगल बड़ा है। अच्छा, अब मैं इन केस, इस आर के वाले के, आर के केस में आपका रेडियल कंपोनेंट स्मॉलर है, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट लार्जर है, ये लार्जर है। यहाँ पे आपका रेडियल कंपोनेंट बड़ा है और लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट छोटा है। अच्छा, इसका मतलब ये है कि जब फ्रिक्शनल फोर्सेस जितनी ज़्यादा होंगी आपका रेडियल कंपोनेंट छोटा छोटा होता जाएगा। This is important. Frictional forces ज़्यादा होने का मतलब है radial component will be smaller. अब इपॉक्सी लगने से, अच्छा इपॉक्सी लगने से ये नुकसान नहीं हो रहा कि ये जो शुरू में, जैसे हमने, अगर आपको मैकेनिज्म्स याद हों, जो हमने शुरू में मैकेनिज्म्स डिस्कस किए थे, हमने कहा था स्मूथ बार में adhesion between steel and concrete, जो कि केमिकल अट्रैक्शन है बिटवीन स्टील एंड कंक्रीट, और फ्रिक्शन ये आ, सिर्फ ये एग्जिस्ट करती हैं। अब ये वाला जो फ्रिक्शन जो शुरू में एक स्मूथ बार के अंदर भी एग्जिस्ट करता है, वो तो चाहे बार स्मूथ हो या डिफॉर्म हो, दोनों चूँकि डिसअपियर होने होते हैं after certain application of load, क्योंकि डायर रिड्यूस होता है और गैप बनने की वजह से फ्रिक्शन भी ख़त्म, एडहेशन भी ख़त्म। डिफॉर्म बार में चूँकि डिफॉर्मेशन होती है उनके अगेंस्ट, जो बेयरिंग होती है कंक्रीट बेयर करता है उसके अगेंस्ट, तो उसकी वजह से वो उसको डेवलपमेंट मिल जाती है। तो नुकसान उसका ये जो बेयरिंग मिलती है इस डिफॉर्मेशन के अगेंस्ट, ये जो बेयरिंग मिलती है कंक्रीट जो इसके ऊपर बेयर कर रहा है, जो इसको नॉर्मल जो यानी जो बेयरिंग फोर्स अप्लाई कर रहा है, वो जो बेयरिंग फोर्स है जिसको हमने आर से रिप्रेजेंट किया हुआ है, वो आर फोर्स का एंगल छोटा हो जाता है अगर फ्रिक्शन कम हो। ये नुकसान होता है इपॉक्सी लगने का। इपॉक्सी लगने से फ्रिक्शनल फोर्सेस रिड्यूस हो जाती हैं। इपॉक्सी से क्या नुकसान होता है? Epoxy causes reduction in frictional forces. Reduction in frictional forces mean uh, uh, the the that that actually means कि phi s कम हो जाता है and that actually means कि आपका रेडियल जो कंपोनेंट है वो ये बड़ा हो जाता है।
कंपेयर टू जब फ्रिक्शनल फोर्सेस ज़्यादा होती हैं, ठीक है, रेडियल कंपोनेंट बड़ा हो जाता है because of reduction in frictional forces. और वो रिडक्शन क्यों होती है? इपॉक्सी लगने की वजह से। सो, इस वजह से you can see that we have a higher factor, greater than one factor for epoxy coated bars, ठीक है, 1.5 और 1.2 depending upon cover and clear spacing available. So ये है कोटिंग फैक्टर साई ई। ये बुक में बेसिकली सिर्फ थ्योरी लिखी हुई है और इस तरह से डायग्राम के थ्रू उसको एलेबोरेट नहीं किया गया, तो मैं चाह रहा था मैं आपको डायग्राम्स के थ्रू इसको एलेबोरेट करके दिखाऊं। Next is psi S, bar size factor. Bar size factor, bar size factor पहले मैं फैक्टर्स लिख लेता हूँ, ये पहले भी हम डिस्कस तो नहीं किया, लेकिन हमने इसका जिक्र पहले किया हुआ है कि हमने कहा था कि number six and smaller bars and wires, deform wires, उनके लिए ये फैक्टर होगा 0.8 और number seven and larger bars के लिए 1.0। अगर आप ऊपर इक्वेशन देखें तो ये है वो फैक्टर साई एस, ठीक है। साई एस जो है वो न्यूमरेटर में, इसका आ, आ, छोटा फैक्टर लेने का मतलब ये कि हमें कम डेवलपमेंट लेंथ चाहिए, ठीक है। 0.8 अगर हम लेते हैं स्मॉलर बार के लिए, इसका मतलब हम हम ये कह रहे हैं कि स्मॉलर बार के लिए कम डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड होती है। ये बेसिकली एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया गया कि स्मॉलर बार के लिए कम डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड होती है। इसमें मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करना चाहता हूँ, वो ये है कि एल डी के साथ यहाँ पे जो कुछ भी लिखा हो आखिर में तो डी बी से मल्टीप्लाई होना ही है ना, ठीक, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ साफ नज़र आ रही है कि जिसका डी बी ज़्यादा है, जो लार्जर बार है, जिस बार का डाया ज़्यादा है, उस बार को ज़्यादा डेवलपमेंट लेंथ चाहिए। ये तो बिल्कुल लीनियरली रिलेटेड है, ठीक है। आप डी बी डबल कर दें, एल डी आपको डबल चाहिए होगा। डी बी आप फोर टाइम्स कर दें, एल डी भी फोर टाइम्स चाहिए होगा, with all these factors unchanged, खाली डी बी को प्ले कर दे। ये बात तो बड़ी आसान है, समझ में आने वाली है। जाहिर है जो बार डाया जिसका बड़ा होगा उसके अंदर लार्जर फोर्सेस प्रोड्यूस होने की कैपेबिलिटी है, तो हमें उस फोर्स को पूरी डेवलप करने के लिए ज़्यादा डेवलपमेंट लेंथ चाहिए होगी अगर ये बाकी फैक्टर्स कांस्टेंट हों। This this is very simple. लेकिन इसके अलावा एडिशनली हमारे पास ये फैक्टर है, ठीक है। यानी एक तो है ना कि ये फैक्टर्स अनचेंज्ड हों तो एक लीनियर रिलेशनशिप है with of L D with D B. ये बात तो L D some factor times D B से साफ नज़र आ रही है, लेकिन इसके अलावा भी एक फैक्टर है जो लार्जर बार के अगेंस्ट जाता है। यानी अगेंस्ट जाने का मतलब है कि जो लार्जर बार के लिए लार्जर या longer development length requirement suggest करता है, या दूसरे अल्फाज में शॉर्टर बार के, स्मॉलर बार के लिए शॉर्टर डेवलपमेंट लेंथ सजेस्ट करता है। ये एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया गया था कि स्मॉलर बार के लिए जो डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है वो जितना, यानी अगर हम साई एस को वन लें और हम कहें कि खाली इस बेस पे, यानी समझ लें कि अगर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं, ठीक है, मसलन जस्ट समझाने के लिए, ठीक, अगर मैं कहूँ कि development length required L D और diameter of the bar D B, इनके बीच में, यानी लेट्स से ये इधर मैं प्लॉट कर लेता हूँ मे बी डी बी, ठीक है, कि डी बी का इफेक्ट एल डी पे क्या है। तो अगर तो मैं साई एस को इग्नोर कर दूं तो फिर तो मैं कहूँगा कि बस ये ज़ीरो से लेके आखिर तक एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है जी। अब तब तो मैं ये कहूँगा कि यहाँ से लेके आखिर तक बस ये एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। आप डी बी बढ़ाते जाएं, एल डी प्रोपोर्शनली बढ़ता जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके खिलाफ एक और जो एडिशनल चीज़ ऑब्जर्व की गई थी, ऑब्जर्व की गई एक्सपेरिमेंट के अंदर, वो ये है कि अगर मैं आपको दिखा सकूं, लेट्स से डी बी में हम बार्स जो हैं वो लेट्स से नंबर थ्री है, फिर फोर है, फिर फाइव है, और लेट्स से ये जो बार है यहाँ पे ये नंबर सिक्स है, डी बी यहाँ पे सिक्स, नंबर सिक्स का मतलब है यानी सिक्स बाई एट इंच जिस जिसका डाया हो। ज़ाहिर है डी बी इस तरफ बढ़ रहा है तो इस तरफ लार्जर बार्स आएंगी और इस तरफ स्मॉलर बार्स होंगी। तो ये जो रीजन है नंबर सिक्स तक, इस रीजन में ये देखा गया कि हमें जो डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है वो जो आपको ये लाइन सजेस्ट कर रही है इससे कम डेवलपमेंट लेंथ हमें रिक्वायर्ड होती है। मैं इसको ग्रीन से रिप्रेजेंट कर लेता हूँ ऐसे करके, यानी यूं, और फिर उसके बाद आपकी वही वही लाइन आ जाएगी जो पहले आप एज्यूम कर रहे थे। यानी what we observed is that for the smaller bars, smaller bars के लिए the LD required was lesser than otherwise expected, ठीक है, यानी अदरवाइज एक्सपेक्टेड से मुराद वो जो ब्लैक लाइन आपको नजर आ रही है ये वाली लाइन, ठीक है जी। सो इस वजह से एक फैक्टर लगाया गया इसको रिड्यूस करने का जो कि 0.8 का फैक्टर है। अच्छा, अब बाहर ज़ाहिर बार ज़ीरो से तो स्टार्ट नहीं होगी, तो ये लाइन भी वैसे ज़ीरो से ड्रॉ नहीं करनी चाहिए क्योंकि बार डाया तो ज़ाहिर है नंबर थ्री से लेट से हम अगर स्टार्ट करें तो ज़ाहिर बार डाया तो सर्टन लेट से ये लाइन हम ड्रॉ करें इनिशियल, और फिर हम कहें कि बाद लेट से अगर मैं दोबारा से इसको ड्रॉ कर सकूं, जो number three and smaller bars, number six and smaller bars हैं उनके लिए कम डेवलपमेंट लेंथ। ठीक है जी, ये, ये कम रिडक्शन जो है ये 80% की रिडक्शन आपको नज़र आ रही है हर बार के लिए। अ, इस वाले रिलेशनशिप, यानी इसको अगर हम एक कांस्टेंट मान लेते, विद इस फैक्टर को अगर हम इंडिपेंडेंट मान लेते और इसको एक फैक्टर एक कांस्टेंट समझ लेते फॉर ऑल बार डायमीटर, उसके मुकाबले में जो लाइन बनती उस लाइन से थोड़ी कम डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है, अ, number six and smaller bars के लिए, तो लिहाजा उसके लिए ये एक फैक्टर रखा गया which is function of D B. So लिहाजा, अ, डेवलपमेंट लेंथ साइज का डेवलपमेंट लेंथ के साथ दो जगहों पे रिलेशनशिप है, एक डी बी तो डेफिनेटली है और एक साई एस के साथ भी उसका रिलेशनशिप है, जो कि कोड में दो वैल्यूज़ हैं। अ, psi S value for number 6 and smaller bars is a smaller value, 0.8, and for number 7 and larger bars it is 1.0. Next is lambda. Lambda को हम क्विकली डिस्कस कर लेंगे क्योंकि लैम्डा की डिस्कशन हम हमारी पहले भी हो चुकी है। Light weight aggregate concrete factor, कोई भी आप light weight aggregate, uh, factor use कर दें तो आप उसके लिए, uh, you can the, the lambda is lambda value is equal to 0.75 any light weight concrete, किसी भी लाइट वेट कंक्रीट के लिए, चाहे सिर्फ फाइन एग्रीगेट उसमें लाइट हो या कोर्स एग्रीगेट लाइट हो या दोनों लाइट हो, any light weight concrete lambda is 0.75। अ, अगर हम और अगर आप समझ लें कि नॉर्मल वेट कंक्रीट के लिए it is equal to 1.0, ठीक है, for normal weight concrete it is 1.0, ठीक है। सो ये आपको 0 पॉइंट लैम्डा जो है वो डिनोमिनेटर में आपको नज़र आ रहा है, तो डिनोमिनेटर में अगर लेस देन 1 कोई वैल्यू जैसे 0.75 हमने बात कर ली है, तो इसका मतलब है हम कह रहे हैं कि, अ, अ, लाइट वेट एग्रीगेट कंक्रीट के लिए जो डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है वो लार्जर डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड। इसकी सिंपली वजह यह है कि उसका जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है फॉर, अ, वो रिलेटिवली लेसर होती है compare to normal weight concrete for same F C prime. ठीक है, अ, अगर उसकी splitting tensile strength if F C T is specified, if splitting tensile strength is specified, यानी जिस लाइट वेट एग्रीगेट कंक्रीट से आप बना रहे हैं कंक्रीट, अ, अपनी आर सी सी बीम या कॉलम जो भी चीज़ आप, अ, बना रहे हैं, आप, आप, आप जो भी मेंबर बना रहे हैं, अगर उसके, उस कंक्रीट के लिए F C T splitting tensile strength specify की गई है, तो फिर लैम्डा की value you can take it equal to जितनी स्पेसिफाइड है splitting tensile strength that divided by 6.7 under root of F C prime. यानी फिर उसके बाद आप समझ लें कि आपने ये इंश्योर कर दिया कि उसकी सर्टन स्प्लिटिंग टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी, तो आप उसको इस बेस पे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। But again this should not be greater than one. अगर आपका आंसर ग्रेटर देन वन आ रहा है तो वही आप वैल्यू यूज़ कर लेंगे जो नॉर्मल वेट कंक्रीट के लिए हम यूज़ करते हैं, यानी वन की value. Next is transverse reinforcement index, K T R, transverse reinforcement index. Transverse reinforcement index ये क्या चीज़ है? ये कोड में सिंपल इसका एक फार्मूला डायरेक्टली गिवन है कि K T R is equal to forty A T R divided by S into N. अब इसमें फर्दर ए टी आर क्या है, एस क्या है, एन क्या है? A T R is, T R comes from transverse, is equal to total cross sectional area of all transverse reinforcement uh, within the spacing S, within the spacing S, uh, which crosses the potential plane of splitting, potential plane of splitting along the reinforcement being developed. और ये वैल्यू आप पुट करेंगे इंच स्क्वायर में। ठीक हो गया। मैं इसको फिगर के थ्रू एक्सप्लेन करूँगा। जैसे ये एक बीम का अगर क्रॉस सेक्शनल आपको क्रॉस सेक्शन का भी एक पार्ट दिखाया गया है, ऊपर क्रॉस सेक्शन आगे ऐसे कंटिन्यू कर रहा था, लेकिन बॉटम वाला पार्ट आपको एक साइड पे दिखाया गया है। ये आपकी जो बार नज़र आ रही है आपको, ये वाली bars, these are the longitudinal, ये आपके फ्लेक्सुरल रीइंफोर्समेंट है, लेट से लॉन्गिट्यूडनल बार्स हैं जिनके आपको क्रॉस सेक्शन में इस तरह से सर्कल्स नज़र आएंगी। और ये जो ऊपर आपको नज़र आ रही है ये ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट है, ये सारी जो आपको नज़र आ रही हैं, ये उसके लेग्स आपको वर्टिकल लेग्स ये नज़र आ रहे हैं, ये वर्टिकल लेग्स उसके ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट के, स्टिरप्स भी हो सकती हैं, टाइज भी हो सकती हैं, जो भी रीइंफोर्समेंट है।
वो जो उस अब अब इसमें ए टी आर क्या चीज़ है? अगर आप देखें तो ए टी आर को बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमने डिस्कस किया था कि बार्स को करीब रखने की वजह से, यानी अगर आपकी center to center spacing between bars अगर कम हो तो एक टेंडेंसी होती कंक्रीट की स्प्लिटिंग की, क्रैक, यानी ये वाली इस तरफ से स्ट्रेसेस आ रही हैं, इस तरफ से आ रही हैं, इसी तरह से इसकी भी अपने सराउंडिंग में कंक्रीट को सर्टन ये स्ट्रेसेस डाल रही होती हैं, टेंसाइल स्ट्रेसेस, जिसकी वजह से कंक्रीट जो है वो इस तरह से स्प्लिट हो सकती है इस प्लेन में। इस प्लेन में भी हो सकती थी, ठीक है, लेकिन इस वक्त जो टेंडेंसी डिस्कस हो रही है वो ये वाली टेंडेंसी डिस्कस हो रही है, ठीक है। ये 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 जो प्लान है जिसमें ये क्रैक डेवलप हो सकते हैं, ठीक है, ये जो क्रैक हैं इनको रोकने वाली ये जो ट्रांसवर्स रिइंफोर्समेंट है, चूँकि ये इन क्रैक्स की परपेंडिकुलर रन कर रही है, तो इन क्रैक्स को ये रीइंफोर्समेंट, ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट रोकने में हेल्पफुल होगी। इस वजह से जितनी ये ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट ज़्यादा होगी उतना एट अच्छा, अब ये कितनी हमने ए टी आर कितना लेना है, इस ये जो प्लान है जिसके ऊपर क्रैक्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, पोटेंशियल प्लेन ऑफ स्प्लिटिंग जिसको कहा गया है, इसको क्रॉस करने वाली जितनी भी रीइंफोर्समेंट होगी, जितने भी लेग्स होंगे, उन सब का क्रॉस सेक्शनल एरिया क्यूमुलेटिवली उसको हम ए टी आर कहते हैं। मसलन इस यहाँ पे इसका मतलब ये बनेगा कि इस इस लेग का क्रॉस सेक्शनल एरिया प्लस इस लेग का प्लस इसका प्लस इसका। मसलन अगर all of them are let's say number three, then इसका zero point one one inch square है, इसका भी zero point one one inch square है, एंड सो ऑन, ये भी ये भी, तो इसका मतलब है A T R in that case would be equal to four into zero point one one, zero point four four inch square, ये आ, मतलब बनेगा, आ, ये है ए टी आर, ठीक है। अगर सिर्फ दो स्टेप दो गुजर रहा गुजर रही होती हैं ऐसे स्टिरप्स, तो जैसे आप ये ये जो रीइंफोर्समेंट है, यानी ये इस केस में A T R would be equal to two into zero point one one which is zero point two two inch square, ठीक हो गया। So this is how you can calculate A T R, ठीक हो गया। So this is A T R. अच्छा, अब दूसरी चीज़ है कि ये क्रैक्स प्रोड्यूस किस वजह से होते हैं। ये उस बार जहां जितनी भी बार्स हैं उन बार्स की वजह से बेसिकली जो रेडियल स्ट्रेसेस कंक्रीट के अंदर जा रही है उस वजह से ये क्रैक्स प्रोड्यूस होते हैं। इसका मतलब है जितनी ज़्यादा बार्स होंगी उतनी ज़्यादा ये स्प्लिटिंग टेंडेंसी होगी, ठीक है। मसलन यहाँ पे एक और बार भी मिसाल के तौर पे होती तो और ज़्यादा टेंडेंसी होती, अगर यानी और ज़्यादा क्लोजली ये स्पेस्ड हो जाती हैं और और ज़्यादा टेंडेंसी होती पोटेंशियल प्लेन ऑफ स्प्लिटिंग की। तो इस वजह से डिनोमिनेटर में जो फैक्टर आपको नज़र आ रहा है वहाँ पे आपको एक फैक्टर नज़र आ रहा है एन का। ये एन क्या चीज़ है? ये नंबर ऑफ बार्स, ठीक है, ये लॉन्गिट्यूडनल बार्स हैं, number of longitudinal bars to be developed along यानी इसी के अंदर जो शामिल है, यानी along the plane of splitting यानी यहीं पे जो आपको इसी फिगर में नज़र आ रही है, जो कि स्प्लिटिंग काज कर रही हैं, ठीक है जी, ये ये जो ये जो, ये वाली बार हो गई वन टू थ्री फोर अब इसमें चार बारें हैं जो पोटेंशियल स्प्लिटिंग जिन प्लेन के अलॉन्ग एग्जिस्ट करते हैं, यानी जो कि जिनको डेवलप करना है तो इसलिए हमारे पास एन क्या हो जाएगा? फोर अच्छा एक और फैक्टर है एस ये एस एस क्या है? ये जो ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट जहाँ एक क्रॉस सेक्शन में आपको दिखाई गई हैं, उन आ, ये इनकी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कोई ना कोई स्पेसिंग होगी ना। मसलन ये ये बीम चल रही है और एक इस बीम के अंदर लेट से सॉरी इस बीम में ज़ाहिर है ये ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट सर्टन स्पेसिंग के ऊपर होगी, ठीक है। कहीं पे स्पेसिंग कम भी हो सकती है, कहीं पे ज़्यादा भी हो सकती है बेस्ड ऑन रिक्वायरमेंट तो जो आप और इस तरह आपकी लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट इस तरह से रन कर रही है तो जो आपको डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड करनी है, उस डेवलपमेंट लेंथ में जो आपको मैक्सिमम स्पेसिंग बिटवीन बार अगर वेरी करती है तो मैक्सिमम वैल्यू अगर नहीं वेरी करती तो फिर तो एक ही वैल्यू है एस की। सो ये है S is you know the the maximum center maximum से मुराद यानी अगर एक्चुअली जो आपने प्रोवाइड की हैं, यानी ये एस मैक्स जो आप शेयर के टॉपिक पढ़े उससे इसका ताल्लुक ये वो चीज़ नहीं है, ये थ्योरेटिकल वैल्यू नहीं, जो आपने असल में प्रोवाइड कर दी हैं उनमें से जो मैक्सिमम वैल्यू है maximum center to center spacing of the longitude of the transverse reinforcement ठीक हो गया? Maximum center to center spacing अब ज़ाहिर, ये ज़ाहिर है जितनी लेंथ में आपने डेवलपमेंट देनी है, उसी लेंथ के अंदर आप देखेंगे स्पेसिंग ठीक हो गया? ये इंचेस में आप पुट करेंगे वैल्यू ठीक हो गया जनाब? सो this is K T R आप सो कोई सा भी क्रॉस सेक्शन उठा के देख लें और उसका के टी आर कैलकुलेट करके देख लें। आपने अच्छा अगर आप को वैसे मुश्किल समझ तो आ जानी चाहिए हर चीज़ की, लेकिन फिर भी ACI कोड ने ACI कोड के अंदर एक प्रोविज़न रखी गई है जिसमें वो कहता है कि अगर आप कंजर्वेटिवली के टी आर की वैल्यू ज़ीरो ले लें तो ये परमिसिबल है, क्योंकि ये आपके हक में एक चीज़ जा रही है। के टी आर की जो मिनिमम वैल्यू है ना वो ज़ीरो हो सकती है, यानी इसका मतलब है कि ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट जो आपको हेल्प आउट कर रही है उस पोटेंशियल प्लेन ऑफ स्प्लिटिंग को रोकने में, वो आप इग्नोर कर दें। तो आप अगर इग्नोर करेंगे तो आप के टी आर की वैल्यू ज़ीरो पुट कर रहे होंगे और एल डी आपके पास जो यानी जो मैक्सिमम बन सकता है वो आंसर आएगा। अब के टी आर की कोई मसलन कोई वैल्यू आप पुट करेंगे तो जाहिर है आपका एल डी का आंसर छोटा बनेगा, रिक्वायर्ड एल डी कम रिक्वायर्ड होगा उस केस में। सो ये ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट। लास्ट है excess flexural reinforcement. Excess flexural reinforcement. अगर आपने, आपको पता है अक्सर हम जब हमें कैलकुलेशन करनी होती है डिज़ाइन के अंदर, हमें जो area of tension steel required होता है अक्सर हमें उस रिक्वायरमेंट से ज़्यादा प्रोवाइड करना पड़ता है, क्योंकि राउंडिंग ऑफ करने की पड़ती है। नेक्स्ट अवेलेबल बार जो होती है वो एग्जैक्ट उस एरिया की नहीं होती जितने का हमें रिक्वायर्ड होती है, तो हमें एक्चुअल जो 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 रिक्वायर्ड ए एस है उससे हम एक्चुअल ए एस ज़्यादा अक्सर प्रोवाइड कर देते हैं। तो अगर ऐसा हो किसी सेक्शन के ऊपर तो हम आ, वो जो इसका मतलब ये है कि मतलब आपको ए एस जो है रिक्वायर्ड आपने कैलकुलेट किया, यानी जो आप डिज़ाइन करते हैं ना स्ट्रक्चरल डिज़ाइन जो आप चैप्टर फाइव में पढ़ चुके हैं, लेट से आपको ए एस जो रिक्वायर्ड था वो लेट से two point five four inches inch square required था मिसाल के तौर पे, ठीक है, और आपने जो एक्चुअली प्रोवाइड किया वो आपने प्रोवाइड किया लेट से three point zero zero inch square actually let से। अब आपने, आपको अगर आप एग्जैक्टली ये प्रोवाइड कर लेते तो आपकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती, यानी ये सारा एरिया आप डाल देते और वो एरिया पहुंच जाता एफ वाई पे, तो आपको जो रिक्वायर्ड फोर्स है वो मिल जाती टेंशन रीइंफोर्समेंट से, ठीक है। अगर आप ये यही एक्चुअल यही भी डाल देते तब भी आपका, आपकी जो एम एन आपको रिक्वायर्ड है वो पहुंच जाती है, वो उस लेवल पे आप पहुंच जाते हैं जितना आपको फोर्स रिक्वायर्ड चाहिए by by having the bar to reach F Y. लेकिन अगर आप असल में एरिया ज़्यादा डाल देते हैं then your requirement as compare to your requirement, let जैसे थ्री इंच स्क्वायर आप डाल देते हैं, रिक्वायर्ड टू पॉइंट फाइव फोर हो, तो इसका मतलब ये है कि जितनी फोर्स अब आपको पहले ए, ए यहाँ से डेवलप होनी थी A required into F Y, ठीक है। ये अब वो जो फोर्स आपको डेवलप करनी है वो तो रिक्वायरमेंट उतनी ही है जितनी कि पहले थी। इसका मतलब ये है कि अब उतनी ही फोर्स डेवलप करने के लिए, उतनी ही फोर्स डेवलप करने के लिए, क्योंकि आपने ये चीज़ ज़्यादा डाल दी है तो आपको जो स्ट्रेस जिस लेवल पे बार को जाना है वो कम लेवल पे भी हो तो वो अचीव कर सकता है उतनी ही फोर्स, क्योंकि अब आपका एरिया बड़ा है। So F S required would be less than F Y. Why? क्योंकि अब इनका प्रोडक्ट उतना ही जितना कि पहले आपको मिल रहा था उतना ही प्रोडक्ट लेने के लिए now you need lesser stress level in the bar. What I mean is that A required into F Y उतनी ही फोर्स डेवलप करने के लिए अब आपने चूंकि ए एस जो प्रोवाइडेड डाला है, चूंकि ये बड़ा है इसके मुकाबले में, लिहाजा अब आपको less level of stress required है बार में in order to produce the same level of force as in this case. ठीक है, इसका मतलब बेसिकली क्या बन गया कि जो हमने ऊपर एफ वाई फार्मूले में लिखा हुआ है कि हम एक्सपेक्ट ये कर रहे हैं कि बार हमारी यील्डिंग स्ट्रेंथ तक पहुंचेगी, वो बार अब असल में जो अगर वो lesser F, F, lesser than F Y तक भी पहुंच जाए तो चूंकि हमने, क्योंकि हमने एरिया रिक्वायर्ड जो है उससे ज़्यादा प्रोवाइड किया हुआ है तो हम, हमें वो बार एफ वाई तक पहुंचाने की ज़रूरत नहीं है। वो less, lesser than F Y जिसको हमने एफ एस, अ, डाल दिया, एफ एस रिक्वायर्ड कह दिया, उतने पे भी चला जाए तब भी हमारी वो उतनी फोर्स प्रोड्यूस हो जाएगी जितनी कि हमें रिक्वायर्ड थी। तो इसका, इसको जो है इनकारपोरेट ऐसे किया गया कि आपने एल डी इसी से कैलकुलेट कर लेना, यानी एफ वाई को यूज़ करके, फिर आपने उसके साथ, यानी मैं हमें इसको ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ, calculate L D from formula, simplified formula use करें या ऊपर बेसिक फार्मूला यूज करें, एक ही बात है। L D from formula using F Y as it is, and then you could reduce it by multiplying with this factor AS, this factor, all right, AS R U, sorry, reduce करना है तो इसका मतलब है AS required divided by A S provided. आपको चूंकि प्रोवाइडेड बड़ा होगा तो ये फैक्टर लेस देन वन बनेगा और आपका एल डी जो रिक्वायर्ड है वो कम आ, कम हो जाएगा as compare to when you are using F Y. ठीक हो गया, यानी एल डी आपका आंसर आ गया, उस आंसर को आपने A S required और A S provided factor से कम कर देना है। इसके लिए कुछ बेसिकली वो हैं रिक्वायरमेंट्स हैं, यानी कुछ लिमिटेशंस हैं, जिन, जिन कुछ केसेस हैं जिनमें ये वैलिड नहीं है, ये वाला ये वाली रिडक्शन करना। उनमें से एक केस ये है कि जहाँ पे जो साइज्मिक लोडिंग के लिए अगर आपने वो एरिया डाला था तो ये फैक्टर आप नहीं यूज़ करते, यानी साइज्मिक एरियाज़ में ये फैक्टर नहीं वैलिड, अदरवाइज़ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ कंडीशंस हैं जो ACI कोड में मेंशन, आपकी बुक में मेंशन नहीं है, लेकिन what I what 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 we recommend is, recommended practice ये है कि आप इस एक्सेस फ्लेक्सुरल रीइंफोर्स, अगर आपने एरिया रिक्वायर्ड से ज़्यादा भी रीइंफोर्समेंट डाल दी है, ए एस प्रोवाइडेड आपका बड़ा भी है ए एस रिक्वायर्ड से, तब भी आप इस फैक्टर को इग्नोर कर दें। आप इस फैक्टर को, बेहतर ये कि इसको इग्नोर करके आप अपनी एल डी पूरी करें, यानी इस फैक्टर को आप ना काउंट करें और आप उस फैक्टर को इग्नोर करके अपनी जो डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है उसको पूरा पूरा प्रोवाइड करें।